नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई आपके haryanapolice की भाई कोर्ट की सुनवाई को लेकर। भाई जैसा कि आप जानते हैं आज भाई 19 अप्रैल है और 19 अप्रैल को भाई आपके haryanapolice के रिजल्ट की भाई सुनवाई थी भाई कोर्ट में भाई। तो भाई कोर्ट में क्या हुआ भाई, कोर्ट के अंदर कुछ नहीं हुआ, एक आगे की डेट आपको मिल गई। अब आपकी अगली सुनवाई भाई 11 मई को है। तो 11 मई तक क्या कोई रिजल्ट आएगा? तो कुछ रिजल्ट नहीं आएगा, ना महिला कांस्टेबल का रिजल्ट आएगा ना मेल कांस्टेबल का रिजल्ट आएगा। अब आपकी भाई 11 मई की भाई नेक्स्ट सुनवाई है। कोर्ट केस में यही होता है भाई, आगे की डेट मिलती रहती है। तो भाई क्या हुआ भाई, आज थोड़ी बहुत जैसी जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से बता रहे हैं कि भाई आज बहस हुई, Hssc ने जवाब दिया, Hssc के जवाब से भाई कोर्ट संतुष्ट नहीं था। अब कोर्ट ने कहा है कि भाई अब आप तीन तरीके से रिजल्ट निकालना है, आपको तीन तरीके से आपको रिजल्ट निकालना है, एक ओरिजिनल फॉर्म में, एक जो आपने निकाल रखा है, और एक आप पहले वो एक्स्ट्रा मार्क्स ऐड करके और फिर रिजल्ट निकालो। इस तरीके से तीन रिजल्ट आपको निकालने हैं और फिर वो पेश करने हैं और फिर उसके ऊपर कोई ना कोई डिसीजन होगा भाई अब 11 मई को भाई। ठीक है भाई, तो यही एक इंफॉर्मेशन थी कि भाई अब ये जो आपकी सुनवाई है वो भाई एक्सटेंड होती रहती है, क्योंकि कोई भी फैसला इतना जल्दी नहीं होता भाई, और जब तक फैसला नहीं होगा तो रिजल्ट भी आपका नहीं आएगा भाई। ठीक है भाई, तो यही इंफॉर्मेशन थी। धन्यवाद।